Hello everyone, welcome back to Master Concept Series of operating system. अभी तक हम लोग 19 लेक्चर डिस्कस कर चुके हैं, डिटेल्ड वे में डिस्कस कर चुके हैं। मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने आपको कराए, कैसे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं हर कॉन्सेप्ट से। ये आपका लास्ट लेक्चर है, ठीक है, जिसमें हम लोग फाइल से रिलेटेड एक फॉर्मूला डिस्कस करेंगे, उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। थ्योरी मैं आपके साथ डिस्कस नहीं करने वाला फाइल की एंड ऑल, ठीक है। वो आ, हम लोग और आ, ये Master Concept Series है, तो Master Concept Series में हम लोग उन्हीं कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे जहां से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। GATE 2025 में हेल्पफुल रहेंगे लेक्चर्स आपके, ठीक है। फिर बीच में अभी फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से हमारा बैच स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, IES Master के प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। तो उसमें आप इनरोल कर सकते हैं और एक अच्छी रैंक अपनी जो है इंश्योर कर सकते हैं IES Master के साथ में, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पे फाइल से रिलेटेड चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर फाइल, और I think आपने एंजॉय किया होगा इस पूरी सीरीज़ को, ठीक है। जो Master Concept Series है operating system की, सीओए की, सीएन की, बहुत सारी सब्जेक्ट्स यहाँ पे डाले गए हैं, ठीक है। एंजॉय किया होगा, ठीक है। Without any interruption, without any advertisement आपको पूरे लेक्चर्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो और लिमिटेड टाइम में आप पूरा सिलेबस कवर कर लिए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये लास्ट लेक्चर है हमारा फाइल, ठीक है। यहाँ पर मैं सिंपल आपको यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट दूंगा, ठीक है। मैक्सिमम पॉसिबल साइज कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। फाइल एलोकेशन मेथड्स होते हैं आपके, contiguous, okay, non contiguous, okay, linked, okay, contiguous manner में, नॉन कंटीजियस मैनर में और आपका इंडेक्स्ड मैनर में, ठीक है। तो वो सब चीज़ें थ्योरेटिकल चीज़ें हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली मैं यहाँ पर आपको मास्टर कॉन्सेप्ट की सीरीज में एक फॉर्मूला देने जा रहा हूँ, ठीक है। उस फॉर्मूले पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके न्यूमेरिकल टाइप के, तो उनको कैसे हैंडल करना है वो मैं आपको यहाँ पे देने जा रहा हूँ, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं अपना, ठीक है। तो यहाँ पर एक मैक्सिमम पॉसिबल साइज कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है यूनिक्स आई नोड में, यूनिक्स आई नोड फाइल में मैक्सिमम पॉसिबल साइज कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है, maximum possible file size calculate करने का फॉर्मूला होता है, file maximum possible file size calculate करने का फॉर्मूला होता है, ठीक है, ठीक है। Number of direct pointers plus one indirect pointer plus double indirect pointer square and plus so on and plus so on, ठीक है। और इस पूरे का मल्टीप्लाई कर देते हैं डीबी साइज से, डेटाबेस साइज से या डिस्क ब्लॉक साइज से, ठीक है, डिस्क ब्लॉक साइज से। तो ये आपका एक फॉर्मूला होता है, इस फॉर्मूले पर बेस्ड मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा, ठीक है। हम लोग यहाँ पे न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे इस फॉर्मूले पर बेस्ड ओनली, ठीक है। तो इस फॉर्मूले पर बेस्ड हम लोग न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे यहाँ पर। अब आपका वन इनडायरेक्ट पॉइंटर आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है, इनडायरेक्ट पॉइंटर आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है, इनडायरेक्ट पॉइंटर आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, जो डीबी साइज होता है, डिस्क ब्लॉक साइज होता है, उसको आप डिवाइड कर दो डीबीए से, ठीक है, डिस्क ब्लॉक एड्रेस से। क्या होता है आपका डिस्क ब्लॉक एड्रेस, देन आपका इनडायरेक्ट पॉइंटर निकल आएंगे, ठीक है। वन इनडायरेक्ट होगा तो सिंपली डिवाइड करके जो भी वैल्यू आएगी यहाँ पे लिख देंगे, डबल इनडायरेक्ट होगा तो डिवाइड करके उसका होल स्क्वायर करेंगे, ट्रिपल इनडायरेक्ट होगा तो क्यूब लगा देंगे एंड सो ऑन, और लास्ट में उस पूरी चीज़ को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे डीबी साइज से, डिस्क ब्लॉक साइज से। सो ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है आपके लिए, कई बार GATE में क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया, रिसेंटली भी पूछे गए हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो डायरेक्टली जो है मैं यहाँ पे क्वेश्चन आपको सॉल्व कराने जा रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जो क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं एग्जाम्स में, उनको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं डायरेक्टली, ठीक है। उनको डायरेक्टली जब डिस्कस कर लेंगे तो आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। सो पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, a Unix style inodes has 100 direct pointers. तो नंबर ऑफ डायरेक्ट पॉइंटर्स कितने गिवन है, कितने गिवन है बेटा, 10। कितने गिवन है, 10। And one single, one double and one triple indirect pointers, ठीक है, भी गिवन है आपको, one single comma double comma triple indirect pointers भी आपको गिवन है, ठीक है, इनडायरेक्ट पॉइंटर्स भी आपको गिवन है, ठीक है, ओके। सो यहाँ पर डिस्क का ब्लॉक साइज कितना है, 1 किलो बाइट, डीबी साइज आपको कितना गिवन है, 1 kilo byte, disk block address DBA आपको गिवन है कितना, 32 बिट्स, ठीक है। डिवाइड कर दोगे इसको 8 से, कितने कितने में आ जाएगा ये, 4 बाइट हो जाएगा। And 48 bit integers are used, okay. What is the maximum possible file size? So maximum possible file size उसने आपसे पूछा है, ठीक है, मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज उसने आपसे पूछा है। तो जो फॉर्मूला हमारा है वो यहाँ पे लिख लो और उससे इसको कैलकुलेट करो।
फिर लिख ले, लेते हैं फॉर्मूले को, फॉर्मूला आपको याद हो जाएगा। Maximum possible file size calculate करने का फॉर्मूला क्या है, ठीक है, number of number of okay direct pointers, तो कितने हैं ten plus one indirect okay pointer. तो कैसे कैलकुलेट करोगे वन इनडायरेक्ट पॉइंटर को, ठीक है, डीबी साइज वन के बी है और डीबी कितना है, फोर बाइट है, तो बाइट से बाइट कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, plus one K B one double में one K B divide by four okay byte, इससे इसको कैंसिल करोगे स्क्वायर हो जाएगा, प्लस ट्रिपल में क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा, one K byte divide by four byte, इससे इसको कैंसिल करोगे होल क्यूब हो जाएगा, इस पूरे का मल्टीप्लाइड हो जाएगा डीबी साइज से। डीबी साइज कितना है बेटा, वन किलो बाइट, वन के बी, ठीक है। तो इस पूरे को सॉल्व कर लेते हैं, आपको आपका मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज मिल जाएगा, ठीक है, आपको आपका मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज मिल जाएगा, ठीक है। तो कितना होगा आंसर आपका, टेन प्लस ये कितना होगा, टू की power ten, okay divide by two की पावर टू, टू की पावर एट हो जाएगा, प्लस ये टू की पावर एट का होल स्क्वायर हो जाएगा, मतलब टू की पावर एट इंटू टू की पावर एट प्लस ये टू की पावर एट का होल क्यूब हो जाएगा, मतलब टू की पावर एट इंटू टू की पावर एट इंटू टू की पावर एट, और इस पूरे को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, वन के बी से, ठीक है। इस पूरे को हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे, वन के बी से। तो मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज आपसे यहाँ पे पूछा है उसने, मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज उसने आपसे यहाँ पे पूछा है, ठीक है। तो मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज आप कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है, मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज कैसे कैलकुलेट करोगे, तो देखो मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज पूछा है, तो मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज आपका पॉसिबल अप्रोक्सीमेटली में पूछा ना, तो यही होगा ना आपका इस पूरे का, ठीक है। इन सबको ऐड करोगे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज आपका यही होगा ना, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, टू की पावर एट इंटू टू की पावर एट टू टू की पावर एट इंटू वन के बी कितना हो जाएगा, टू की पावर टेन, ठीक है, बाइट्स। तो जब इस पूरे को ऐड कर लोगे तो टू की पावर ट्वेंटी फोर ये हो जाएगा, eight eight sixteen eight twenty four and two की पावर टेन टू की पावर थर्टी फोर बाइट्स, ठीक है। सो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, option A no, option B no, two की power thirty four byte yes, option C is the right answer, possible maximum possible file size, option D wrong, ठीक है। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे ही क्वेश्चंस आपको कई बार GATE में पूछे गए हैं, ठीक है, फ्रिक्वेंटली पूछे गए हैं ऐसे ही क्वेश्चंस, ठीक है। तो और कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं यहाँ पर। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई करने की कोशिश करो एक बार, खुद से ट्राई करो, ठीक है, रिकॉल करो कॉन्सेप्ट को एक बार यहाँ पर, कॉन्सेप्ट रिकॉल करो एक बार यहाँ पर, खुद से ट्राई करो, बताओ कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या सही होगा।
इस क्वेश्चन को आप खुद से ट्राई करिए। In a particular Unix operating system each data block is of size 1024 bytes. Each node has 10 direct data block address, okay, 10 direct data block address है, and 3 additional addresses, one for single indirect, one for double indirect and one for triple indirect block. Also each block can contain address for 128 blocks. Okay, each block can contain address for 128 blocks. Data block का साइज 1024 बाइट्स गिवन है, ठीक है। Which one of the following is approximately the maximum file size, maximum, okay, maximum size of a file in the file system. Okay, so जल्दी से इस क्वेश्चन को फटाफट सॉल्व करो और मुझे आंसर बताने की कोशिश करो। Each block can contain address for 128 blocks, ठीक है, तो इसका आंसर जल्दी से कैलकुलेट करके बताओ कितना आएगा। इसको जल्दी से सॉल्व करो और बताओ इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन है आपका ये, जल्दी से सॉल्व करो इस क्वेश्चन को, जल्दी से इसको सॉल्व करो। आंसर आया किसी का? एनीवन गॉट आंसर? किसी ने, किसी को आंसर मिला इस क्वेश्चन का? ठीक है, तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। वो कह रहा है in a particular Unix operating system each data block is of size 1024 bytes. हर एक डेटा ब्लॉक का साइज कितना है? 1024 बाइट्स है। Each node has 10 direct block addresses and 3 additional addresses, one for indirect block, one for double indirect block and one for triple indirect block. Also each block <coughs> each block can contain address for 128 blocks. Each block contain address of 128 blocks. ठीक है, each block can contain the address of 128 blocks. So यहाँ पर जो हम लोग DB size upon DBA जो कैलकुलेट करते हैं, DB size अपॉन जो DBA कैलकुलेट करते हैं सिंगल इनडायरेक्ट ब्लॉक के लिए, डबल इनडायरेक्ट ब्लॉक के लिए और ट्रिपल इनडायरेक्ट ब्लॉक के लिए, ठीक है, यहाँ पे ब्लॉक वर्ड यूज हुआ है, यहाँ पे पॉइंटर वर्ड नहीं यूज हुआ है, ठीक है, यहाँ पे क्या वर्ड यूज हो रहा है? ब्लॉक वर्ड यूज हो रहा है, ठीक है। तो आपकी पूरी की पूरी वन डिस्क एक ब्लॉक में स्टोर होती है, ठीक है, equal to disk should be store in one block, okay, disk should be store in one block, ठीक है। तो पूरी की पूरी डिस्क आपकी एक ब्लॉक में स्टोर होती है, ठीक है, इसका ये मतलब होता है। तो डायरेक्टली फॉर्मूला लगा लो, ठीक है, मैक्सिमम पॉसिबल साइज का मैक्सिमम पॉसिबल फाइल साइज का फॉर्मूला लगा लो, क्या हो जाएगा बेटा? डायरेक्ट कितने हैं, डायरेक्ट, डायरेक्ट डेटा ब्लॉक्स कितने हैं? टेन, पॉइंटर्स नहीं है, ब्लॉक्स हैं डायरेक्टली यहाँ पे, प्लस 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 आपका वन, आ, सिंगल इनडायरेक्ट ब्लॉक कितने हैं, सिंगल इनडायरेक्ट ब्लॉक आपके कितने हैं, सिंगल इनडायरेक्ट ब्लॉक है आपके one twenty eight, plus double indirect block कितने हैं one twenty eight into one twenty eight, plus triple indirect block कितने हैं one twenty eight into one twenty eight into one twenty eight, और डीबी साइज कितना है आपका वन जीरो टू फोर बाइट, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय व्हाट one zero two four byte, ठीक है, कैलकुलेट कर लो उसको फटाफट, ठीक है। तो मैक्सिमम पॉसिबल साइज आपका ये, ये इसका जब इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो कितना है one twenty eight into one twenty eight into one twenty eight, सब बाइट में है, into one zero two four byte, ठीक है। कितना हो जाएगा बेटा ये टू की पावर सेवन इंटू टू की पावर सेवन इंटू टू की पावर सेवन इंटू टू की पावर टेन, ओके बाइट, ठीक है, यही होगा ना। तो टू की पावर सेवन सेवन कितना होगा, fourteen seven twenty one, two की पावर थर्टी वन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, टू की पावर थर्टी वन बाइट, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेटली अगर टू की पावर थर्टी को जीबी में आंसर गिवन है तो टू की पावर थर्टी को अलग कर दें अगर बाइट को, और टू की पावर वन यहाँ पे टू आ जाएगा, कितना हो जाएगा ये मेरा टू जीबी, अप्रोक्सीमेटली कितना आ जाएगा टू गीगा बाइट, ठीक है, टू जीबी आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो जहाँ पे पॉइंटर में गिवन होता है वहाँ पे डीबी साइज अपॉन डीबीए कर लेते हैं, और जहाँ पर आपका जो each block can contain address of for one twenty eight blocks इस तरीके से गिवन है, तो डीबी साइज अपॉन डीबीए ही होता है वो आपका, ठीक है। तो उसको डायरेक्टली ऐसे यूज कर लेते हैं, डिवाइड नहीं करते, ठीक है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन था, GATE के रिसेंटली पूछा हुआ क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन सब GATE के डिस्कस कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, सारे क्वेश्चन जितने भी हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे वो सारे GATE के क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, खुद से सॉल्व करो इस क्वेश्चन को भी आप लोग, खुद से सॉल्व करो फटाफट। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, वन डेसिमल प्लेस तक आप आंसर कर सकते हो। एनईटी टाइप का क्वेश्चन है, GATE का पूछा हुआ क्वेश्चन है ये भी। The index node inode of a Unix like file system has 12 direct, one single indirect and one double indirect pointers. यहाँ पे जब पॉइंटर्स देंगे तो वो आपको डीबी साइज अपॉन डीबीए देंगे, ठीक है। और वैसे देंगे अगर ब्लॉक्स, ठीक है, कि इस ब्लॉक ने कितने ब्लॉक एड्रेस कंटेन कर रखे हैं तो डायरेक्टली यूज कर लेंगे उसको। The disk block size is 4 kilobyte and the disk block address is 32 bits long. The maximum possible file size is rounded off to one decimal place is how many gigabyte? तो मैं आपको यहाँ पे 2 मिनट्स दे रहा हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चंस अच्छे हैं, रिकॉल करो कॉन्सेप्ट्स और सॉल्व करने की कोशिश करो, रिकॉल करो कॉन्सेप्ट और सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है।
तो मैं देखना चाहता हूँ कि आप कितने फैमिलियर हो गए इन सारे कॉन्सेप्ट से, ठीक है, जो हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये लास्ट लेक्चर है आपका और मैंने operating system को बहुत अच्छे से डिस्कस किया आपके साथ। operating system बड़ा सब्जेक्ट है, ठीक है, और अच्छे से मैंने डिस्कस करने की कोशिश की है, ठीक है। सारे मास्टर कॉन्सेप्ट्स को मैंने डिस्कस किया है आपके साथ, कुछ भी मैंने छोड़ा नहीं है आपका, ठीक है। थ्योरेटिकल चीज़ें मैंने लीव की हैं जो मास्टर कॉन्सेप्ट में नहीं आते थे, ठीक है, वो ठीक है। उसके बाद मैंने सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे कवर की हैं। तो जल्दी से मुझे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए कितना आएगा। बढ़िया क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। सो, बहुत सारे लोगों ने कर भी लिया होगा, ठीक है। तो पहले तो फॉर्मूला ही लिख लो मैक्सिमम पॉसिबल साइज का, ठीक है। तो कितना आएगा ये आपका, ठीक है, इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा पूरा। सो हैज़ ट्वेल्व डायरेक्ट, तो ट्वेल्व प्लस, ठीक है, one single and one double indirect है, तो डायरेक्टली मैं यहाँ पे लिख देता हूँ four K B divide by thirty two bits long है, एट से डिवाइड करोगे फोर बाइट आ जाएगा disk block address, plus four K B divide by four byte का होल स्क्वायर करोगे, देन मल्टीप्लाई कर दोगे कितने से, डीबी साइज से। डीबी साइज कितना गिवन है, फोर के बी, ठीक है। सॉल्व कर लो उसको डिवाइड करके, ठीक है। आपको आंसर जीबी में चाहिए, आंसर किसमें चाहिए आपको, जीबी में, तो one zero two four, one zero two four से डिवाइड कर देना, ठीक है, ठीक है। तो आंसर आपका आ जाएगा, ये कितना हो जाएगा, twelve plus four K B, byte से बाइट खत्म, तो टू की पावर ट्वेल्व हो जाएगा और टू की पावर टू, टू की पावर टेन हो जाएगा, प्लस टू की पावर टेन मल्टीप्लाइड बाई टू की power ten multiplied by what, two की पावर ट्वेल्व, ओके, बाइट्स में रहने दो, ठीक है। इस पूरे को आप क्या करो, ऐड कर लो, ठीक है, इसको वैसे ऐड कर लो क्योंकि इसने rounded off to one decimal place पूछा है, ठीक है। इसको ऑफ, इसको ऐड कर लो पूरे को, मल्टीप्लाई करो टू की पावर ट्वेल्व बाइट्स, ठीक है, टू की पावर ट्वेल्व से जितना भी आए उसको जीबी में आंसर निकालना है आपको। So one zero two four one M B हो जाएगा, वन के बी हो जाएगा, then one zero two four one M B हो जाएगा, और जीबी में निकालना है वन जीरो टू फोर, उससे डिवाइड करना, जितना भी आंसर है यहाँ पे फिल कर देना, ठीक है, ठीक है। तो इस पूरे को ऐड, पूरे को मल्टीप्लाई करो आपस में, इन सबको ऐड करो, टू की पावर ट्वेल्व से ऐड करो, बाद में फिर वन जीरो टू फोर की क्यूब से उसको डिवाइड कर देना, आपका जीबी में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और वन डेसिमल प्लेस तक उसको आप क्या कर देना, राउंड ऑफ कर देना, ठीक है। कैल्सी से आप उसको बहुत जल्दी कर सकते हो, ठीक है, तो हो जाएगा सबसे ये क्वेश्चन सिंपल है, कैलसी से उसको बाद में राउंड ऑफ कर देना, अंडरस्टूड। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये है, इसको जल्दी से फटाफट सॉल्व कर लो। अगला क्वेश्चन आपका ये है, A file system with 300 gigabyte disk uses a file descriptor, okay, with 8 direct block address, comma 1 indirect block address and 1 doubly indirect block address. Okay, the size of each disk block is 128 bytes and the size of each disk block address is 8 bytes. The maximum possible file size in this file system is, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से सॉल्व करके आंसर बताओ। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आप कैलसी से जब सॉल्व करोगे तो आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर भी, आ, 2 मिनट्स लो अपने। तो इसके बाद हमारी जो है फाइल भी ख़त्म हो गई। ठीक है, पूरे के पूरे 20 लेक्चर्स जो सीरीज़ में आने थे वो आ चुके, जो भी रोड मैप में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। ठीक है, अब हमारा फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से एक बैच स्टार्ट होने जा रहा है। ठीक है, ऑनलाइन मोड में। ठीक है, तो अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करो जो GATE की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, बेस्ट कंटेंट मिलेगा आपको। ठीक है, मटेरियल भी आपको बेस्ट मिलेगा। IES Master को आप वैसे भी जानते हो। ठीक है, कंसिस्टेंट रिजल्ट के लिए, सिविल इंजीनियरिंग के लिए, तो एक इनिशिएटिव है computer science के लिए भी। ठीक है, तो अपने फ्रेंड्स को भी बताओ और उनके साथ भी इन वीडियो लेक्चर्स को शेयर करो और बताओ कि Pankaj Mishra sir IES Master के प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं, जहां पर उन्होंने COA और operating system डिस्कस किया है। ठीक है, तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताओ फटाफट क्या आना चाहिए। ठीक है, जल्दी से इस क्वेश्चन का भी आंसर बताओ क्या आना चाहिए। तो यहाँ पर भी आपको क्या करना है, वही maximum maximum possible file size का फॉर्मूला लगा देना है। Maximum possible file size equal to 10 direct, okay, 10 direct, ठीक है, कितने डायरेक्ट ब्लॉक एड्रेस है आपके, डायरेक्ट कितने, 8 प्लस इनडायरेक्ट ब्लॉक एड्रेस कितना है 1, सो 128 बाइट्स डिस्क ब्लॉक का एड्रेस और block 128 byte divide by 8, so 128 divide by 8, byte से बाइट कैंसिल आउट हो जाएगा, प्लस 128 डिवाइड बाई 8 का होल स्क्वायर, और मल्टीप्लाइड कर दो किससे आप उसको, डीबी साइज से। डीबी डीबी साइज कितना है, 8 बाइट्स, ठीक है। सो ये कितना हो जाएगा, एट प्लस टू की पावर सेवन डिवाइड बाई टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर हो जाएगा, प्लस टू की power four multiplied by what, two की power four and multiplied by what, eight bytes, ठीक है। सो कैलकुलेट कर लो इसको, टू की पावर फोर इंटू टू की पावर फोर कितना हो जाएगा, टू की पावर सिक्सटीन और टू की पावर थ्री कितना हो जाएगा, टू की पावर नाइनटीन, टू की पावर नाइनटीन, टू की पावर नाइनटीन में अगर टू की पावर नाइन, ठीक है, तो ये भी कैसे होगा आपका, ये भी आपका पूरा आप मल्टीप्लाई करके ऐड करो, बाद में किलोबाइट में आंसर गिवन है वन जीरो टू फोर से डिवाइड कर देना, ठीक है। तो कैल्सी के थ्रू आपका ये भी हो जाएगा, ठीक है। पूरे को इसको मल्टीप्लाई करके ऐड कर लो, आठ से भी मल्टीप्लाई कर दो, डिवाइड बाई कर दो वन जीरो टू फोर से, किलोबाइट में आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे फाइल से हम लोगों ने सॉल्व किए। तो अभी तक जो है, अभी तक जो है operating system का हम लोग सारी चीज़ यहाँ डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। operating system की सारी चीज़ हम लोग यहाँ डिस्कस कर चुके हैं। तो इंट्रोडक्शन डिस्कस कर लिया हम लोगों ने, ठीक है। देन हम लोगों ने क्या किया यहाँ पर थ्री एंड फोर लेक्चर में अपना प्रोसेस मैनेजमेंट डिस्कस किया, देन सीपीयू शेड्यूलिंग डिस्कस की फाइव सिक्स सेवन में, देन एट्थ में थ्रेड डिस्कस किया, नाइन टेन में हमने प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन डिस्कस किया, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन में, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन में हम लोगों ने डेडलॉक को डिस्कस किया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस कर ली वन बाई वन, ठीक है। सारी चीज़ें हम लोग यहाँ डिस्कस कर लिए वन बाई वन, ठीक है, अंडरस्टूड, ठीक है। So thank you so much my dear friends, पूरी की पूरी operating system को हम लोगों ने यहाँ डिस्कस कर लिया, ठीक है, अच्छे से, ठीक है। और सारे जितने भी कॉन्सेप्ट थे वो मैंने आपके साथ यहाँ डिस्कस किए, ठीक है। सो आई होप कि आपको ये सीरीज पसंद आई होगी, ठीक है। operating system का ये लास्ट लेक्चर था जो हम लोगों ने यहाँ डिस्कस कर लिया डिटेल्ड मैनर में, क्रिस्टल क्लियर मैनर में, okay. So thank you so much my dear friends for your love and support. और, uh, अपने फ्रेंड्स को भी बताओ, बहुत जल्दी हम लोग यहाँ बैच स्टार्ट करने वाले हैं, फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से बैच स्टार्ट होने वाला है, एनरोल, एनरोल कर लो, ठीक है। अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करो, ओके। तो thank you so much my dear friends for your love and support, thank you.